Hello everyone, welcome back to my channel Saas Bahu's kitchen. और मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मिक्स वेज, तो बिना देर किए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है बीन्स, शिमला मिर्च, गोभी और मटर। आप अपनी पसंद की कोई सी भी सब्जी ले सकते हैं। और इधर मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर, चार से पाँच हरी मिर्च और दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको बिल्कुल बारीक काट लिया है। और साथ ही मैंने यहाँ पे पनीर को क्यूब में काट लिया है। और जो भी वेजिटेबल मैंने लिया है उसको थोड़ा फ्राई कर लूँगी मैं। तो हाई गैस फ्लेम पे कढ़ाई चढ़ा के मैंने इसमें डाला एक बड़ा चम्मच तेल। तेल गर्म होते ही मैं इसमें डालूँगी मटर, गोभी और बीन्स। इसको दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करूँगी जब तक ये 95 परसेंट तक पक ना जाए, क्योंकि 5 परसेंट जो है वो हम मसाले के साथ इसको फ्राई करते हुए पकाएँगे। तो इसको एक बार अच्छे तरीके से चला दें जिससे तेल सब्जियों में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। और फिर इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ढक के पकाएँगे। दो से तीन मिनट के बाद इसको चेक कर लेंगे। और ये सब्जियाँ जो है ज़्यादा टाइम भी नहीं लेती पकने में। तो देखिए इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है और ये पका पका भी लग रहा है। तो खुले में एक मिनट पकाया है मैंने इसको और फिर सारी सब्जियों को बाहर निकाल लेंगे। इस तरीके से निकालें तो तेल ज़्यादा बाहर नहीं आएगा सब्जी से। और फिर मुझे बाद में याद आया कि थोड़ा आलू भी डाल देती हूँ मैं इसमें। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को भी काट के ले लिया था और साथ ही शिमला मिर्च भी मैंने इसमें डाल दिया है। और इसको भी मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे।
ढक के पकाने से सब्जी जो है जल्दी पक जाती है। और फिर दो मिनट के बाद मैंने इसको चेक कर लिया और देखिए शिमला मिर्च का कलर भी चेंज लग रहा है। तो इसको एक बार चला देंगे और जहाँ तक है आलू भी पक गया है तो इसको एक बार मिक्स करके और फिर सारे सब्जियों को हम बाहर निकाल लेंगे।
और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ मैंने सारी सब्जियों को निकाल लिया है फ्राई करके। फिर से कढ़ाई को मैंने चढ़ाया है हाई फ्लेम पे और फिर इसमें दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है मैंने, एक छोटा चम्मच जीरा तेल गर्म होते ही और एक चुटकी हींग। जीरा चटकते ही मैं इसमें ऐड करूँगी बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है जब तक प्याज लाइट ब्राउन ना हो जाए। और इस तरीके से अगर आप मिक्स वेज बनाने वाले हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और यहाँ प्याज को फ्राई करते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं और प्याज लाइट ब्राउन हो गया था तो मैंने इसमें टमाटर और हरी मिर्च जो काटा था वो डाल दिया है मैंने। इसको एक बार चला दें और फिर इसमें हम ऐड करेंगे
नमक, जो एज़ यूजुअल होता ही है टमाटर डालने के बाद। तो यहाँ पर डाला मैंने स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और फिर हमें इसे तब तक पकाना है जब तक टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट होके गल नहीं जाते हैं। और नमक इसीलिए मैंने अभी ऐड किया क्योंकि नमक डालते ही ये जल्दी मेल्ट हो जाता है। और अगर ये नीचे से कढ़ाई में चिपकने लग जाए तो थोड़ा सा पानी डाल दें, तो वही मैंने अभी किया है। और टमाटर भी जल्दी गल जाएगा जब तक पानी चलेगा इसका। टमाटर के साथ साथ प्याज और हरी मिर्च भी अच्छे तरीके से गल गया है। तो अब इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। तो मैंने डाला एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच पनीर मसाला। अगर आपके पास नहीं है तो आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। फिर मैंने थोड़ा सा पानी डाल के और फिर इसको पकाया है, क्योंकि पानी डालने से मसाले जो हैं वो जलेंगे नहीं। और इसको एक मिनट के लिए पकाएंगे जिससे सूखे मसाले भुन जाए अच्छे तरीके से। और देखिए पानी भी इसका जल गया है। तो अब इसमें मैं ऐड करूंगी सारे फ्राई किए हुए वेजिटेबल।
सारी सब्जियों को डालते ही गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए
मसालों के साथ पकाएंगे, जिससे ये थोड़े पक जाएं। जो हमने 95% पकाया था तो 5% तो पकाना है ना। और मसाले भी अच्छे तरीके से सब्जियों में मिक्स हो जाएंगे। तो इसे पकाएं एक से दो मिनट के लिए। और मेरी रेसिपी आपको ये कैसी लगेगी तो वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं।
सब्जी को फ्राई करते मुझे दो मिनट हो चुके हैं और सब्जी फ्राई हो चुकी है। तो अब मैं इसमें ऐड करूंगी कटे हुए पनीर को। और पनीर को भी हमें एक से दो मिनट तक फ्राई करना है मसालों के साथ, जिससे सारे मसाले जो हैं पूरे सब्जियों में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए।
पनीर भी मसालों के साथ फ्राई हो चुका है और सारी सब्जियों को मसालों के साथ फ्राई करने में ऑलमोस्ट मुझे फाइव मिनट्स का टाइम लगा और सारी सब्जियां भी हंड्रेड परसेंट पक चुकी है। तो अब सबसे लास्ट में हम ऐड करेंगे इसमें बारीक कटा हुआ धनिया। और धनिया डालते ही हमें इसे मिक्स भी तो करना है ना, क्योंकि धनिया का फ्लेवर पूरे सब्जियों में आना चाहिए। तो इसे एक बार चला देंगे और गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। सब्जी रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसे पराठे के साथ, रोटी के साथ या फिर दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं।
और मेरी मिक्स वेज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।